Hello and welcome to Bitinning. साथ में मिलकर शुरू करते हैं जिंदगी की दूसरी इनिंग और Crypto Ki Taaza Khabar में आपका फिर से स्वागत है। और Bitcoin का जो ईटीएफ है उसकी एक अप्रूवल की जो विंडो है वो ये, अ, आकलन किया जा रहा है कि जो विंडो है वो करीब फिफ्थ ऑफ जनवरी से टेंथ ऑफ जनवरी के बीच में अप्रूवल, अ, या डिसअप्रूवल, जिसके चांसेस बहुत ही कम है, ये सबका मानना है। जितने भी एनालिस्ट हैं उनका मानना है कि Bitcoin का ईटीएफ, अ, चांसेस हैं मोस्ट लाइकली अप्रूव हो जाएगा और इसकी जो विंडो है वो फिफ्थ ऑफ जनवरी से टेंथ ऑफ जनवरी के बीच में अप्रूव होना चाहिए। और एक दर्जन से ऊपर Bitcoin के ईटीएफ है, मतलब लिस्ट एंडलेस है। शायद ही कोई ऐसा फंड मैनेजर है जिसने अभी तक Bitcoin का स्पॉट ईटीएफ अप्लाई नहीं किया है। और एक साथ सारे अप्रूव होंगे अगर होंगे तो, ऐसा नहीं होगा कि पहले एक होगा फिर दूसरा होगा, क्योंकि एसईसी अगर अप्रूव करेगा तो सारे ईटीएफ्स को एक साथ अप्रूव करेगा। किसी एक को अप्रूव करके दूसरे को रिजेक्ट करके वो प्रॉब्लम में नहीं डालना चाहता, क्योंकि कल को कोर्ट में ये बोला जाएगा कि इन्होंने किसी एक पर्टिकुलर कंपनी को फेवर किया क्योंकि एक पर्टिकुलर कंपनी फ्रंट रन कर गई और उसे सारी एडवांटेज मिल गई। तो इसलिए अगर अप्रूवल होगा तो सारे के सारे एक साथ अप्रूव होंगे, एक दर्जन से ऊपर स्पॉट Bitcoin ईटीएफ अप्रूव होंगे। फिफ्थ और टेंथ दिसंबर के बीच में कोई डेट हो सकती है चांस। अब इसमें यह भी है कि भाई चांसेस कितने हैं, क्योंकि जिस हिसाब से जो इतने सारे स्पॉट Bitcoin ईटीएफ की जो एप्लीकेशंस हैं और एनालिस्ट हैं, यू नो ब्लूमबर्ग है, बहुत सारी जो जितनी भी जिससे भी आज की डेट में डिस्कशन हुई है यूएस के अंदर, उन सबका एनालिस्ट का मानना यही है कि अप्रूव होना चाहिए। तो ये तो है स्पॉट Bitcoin ईटीएफ की, अ, का इंपॉर्टेंट अपडेट। शायद इसी को लेके एक, अ, यू नो बुलिश आप ट्रेंड भी देख रहे हो Bitcoin के अंदर। और इसको मैं एक बार ही शेयर करके भी दिखाता हूँ कि यहाँ पे आप देख सकते हो Bitcoin ETF approval window open soon, और यहाँ पे, अ, ये एक ट्वीट करके, uh, window is officially January fifth to January tenth. Uh, really this means that any potential approval orders are going to come on either Monday, January 8th, 9th or 10th. Mark your calendar, people, right? So ये CFA है, uh, he's a specialist in, uh, ETFs and you know crypto assets, Bloomberg, uh, Bloomberg Intelligence, तो he's quite an expert in the financial field. तो यहाँ पे इनका ये आकलन है, right? Micro strategy, micro strategy strategy ने 16,130 Bitcoin और खरीदे। यहाँ इंपॉर्टेंट बात यह है कि इसके पास अब 1,74,530 Bitcoin हो गए हैं, जिसका एवरेज प्राइस 30,245 है। सोचो कि इस माइक्रो स्ट्रेटजी प्रॉफिट में है, micro strategy is in profit, right, losses में नहीं है। आप ये देखो उसने साठ हजार डॉलर पे भी Bitcoin खरीदे हैं, पैंतालीस हजार, पचास हजार, पचपन हजार, साठ हजार, मतलब अलग-अलग लेवल्स पे खरीदे। और ये बड़े सर्कल का मतलब बड़ी-बड़ी बाइंग। यहाँ सबसे बड़ा उसने खरीदा था तीस हजार, Bitcoin you know छः सौ पचास मिलियन यूएस डॉलर के करीब बीस बाईस हज़ार डॉलर पे, राइट। तो उसकी एवरेज बाइंग जो है वो तीस हज़ार दो सौ पैंतालीस है। और अगर हम देखें तो उसके बाद कितना Bitcoin हो गया, point eight percent of total जो Bitcoin की सप्लाई है उसका, और सोलह परसेंट जो सतोशी नाकामोतो ने अर्ली डेज में जो Bitcoin को माइन किए थे, तो टोटल Bitcoin जो सतोशी नाकामोतो का है उसके करीब सोलह परसेंट आज की डेट में माइक्रो स्ट्रेटेजी के पास हो चुका है। तो इतना Bitcoin है माइक्रो स्ट्रेटेजी के पास। ये बड़ा इंपॉर्टेंट सी शीट है। इसमें अगर आप देखें तो Bitcoin की जो माइनिंग इंडस्ट्री की जो कंपनीज है उनकी टोटल वैल्यू कितनी है, उनकी टोटल जो वर्थ है वो 8.6 बिलियन यूएस डॉलर की है, जो Bitcoin की माइनिंग कंपनीज है। <clears throat> वहीं जो टॉप 10 जो गोल्ड माइनिंग कंपनीज है ना, उनकी 189 बिलियन यूएस डॉलर है। तो आप सोच रहे होगे कि इसका कंपैरिजन का मतलब क्या है। इसका कंपैरिजन का मतलब ये है कि जो टॉप 10 Bitcoin की माइनिंग कंपनीज है उनकी वैल्यू है 8.6 बिलियन यूएस डॉलर, और गोल्ड की जो टॉप 10 माइनिंग कंपनीज है उन-, उनकी वैल्यू है 189 बिलियन यूएस डॉलर। इसका मतलब यह है कि bitcoin mining के पास कितना ज़्यादा स्कोप है इन कंपनीज के पास ग्रो करने का, राइट। जबकि दोनों रिलेटेड नहीं है, माइनिंग गोल्ड की बिल्कुल अलग होती है, Bitcoin की अलग होती है। But just to give you a perspective कि अभी भी के माइनिंग एज अ बिजनेस, और अगर हम स्टोर ऑफ वैल्यू एसेट की माइनिंग हो, अ, की जो इंडस्ट्री है उसमें कंपनीज की वैल्यू 190 बिलियन है गोल्ड में, तो आप सोच सकते हो कि ये कितना बड़ा स्कोप है Bitcoin mining कंपनीज के पास ग्रो करने का, राइट। तो ये इंपॉर्टेंट है इस पर्सपेक्टिव को समझना। यूएस के अंदर एक फॉल्स केस के अंदर एक मिसलीड किया एसईसी के लॉयर्स ने, और एक कंपनी थी डेट बॉक्स crypto की फर्म थी, उसके अगेंस्ट वो यूएस में जज के थ्रू यू नो उन्होंने रिस्ट्रिक्ट करवा दी उसकी सर्विसेज, जो कि बाद में पता लगा कि जो क्लेम था वो मिसलीडिंग था और फॉल्स ना, तो जज ने यूएस में एसईसी के लॉयर्स को फिटकार लगाई। इससे पता लगता है कि यूएस के जो एसईसी के जो लॉयर्स हैं वो फॉल्स और मिसलीडिंग फैक्ट्स भी प्रोड्यूस करते हैं कोर्ट के अंदर, जिस, जिसको जज ने पकड़ लिया और उनको फिटकार लगाई। ethereum के जो वैलिडेटर्स नोड है यहाँ पे एमिशन में डिक्लाइन हुआ। ऑब्वियसली प्रूफ ऑफ वर्क से प्रूफ ऑफ स्टेक पे जाने पे जो कार्बन एमिशन है उसमें 99.97 की गिरावट आई है। मतलब अब सिर्फ ethereum इतना यूज करता है, कितना इतना ethereum से सिर्फ 2.8 kilo tons carbon dioxide release होती है। कितना है, जैसे कि 5 चक्कर लगा लिए लंदन से न्यूयॉर्क के फ्लाइट ने इतना, या 450 जो यूके के अंदर हाउस होल्ड है जितनी कार्बन एमिशन उनके द्वारा होती है इतना, तो बहुत ही कम। और ethereum का प्रूफ ऑफ वर्क से प्रूफ ऑफ स्टेक पे आने के बाद 99.95% की कमी आई है पावर कंजम्पशन में। और यहाँ पे नीचे अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे आ, जो एक चीज़ ये बताई गई कि जो ज्योग्राफिकल डिस्ट्रीब्यूशन है ethereum के नोड्स का, सबसे ज़्यादा उसमें यूनाइटेड स्टेट्स में नोड्स हैं, जर्मनी में है, फिर फिनलैंड, यूके, you know India का नाम नहीं है इसमें। और ज्योग्राफिकल डिस्ट्रीब्यूशन और जो वैलिडेटर्स हैं वो बड़े हैं। अगर यहाँ देखो तो the number of Ethereum validators have grown by 57%, आठ लाख अस्सी हज़ार आठ सौ बाईस वैलिडेटर्स हो गए। और ethereum की नोड्स में भी तेईस परसेंट का इंक्रीज है। That just shows that nodes have increased, validators have increased, power consumption has gone down, but the important part is कि क्या प्रूफ ऑफ स्टेक पे जाने के बाद जो हम कहते हैं कि centralization, diktat, you know BlackRock और फिडेलिटी की एंट्री, अगर वो बहुत ज़्यादा ethereum को बाय कर लेते हैं तो वो स्टेकिंग स्टेक करते हैं, तो क्या वो वैलिडेटर्स, बड़े वैलिडेटर्स जो है वो ओफेक कंप्लायंट होंगे और यूएस की बड़ी बड़ी अगर इंस्टीट्यूशनल फर्म्स होंगे तो क्या वो अपनी टर्म्स को डिक्टेट करेंगे? ये अभी ethereum का टेस्ट होना बाकी है, ठीक है ना। उसके बाद डॉर्मेंट Bitcoin रीएंटर्स सर्कुलेशन। पिछले कुछ दिनों में ना बहुत सारे ऐसे you know एक मतलब पिछले कुछ दिनों में ना जो जो एक साल से ऊपर जो Bitcoin सो रहे थे, मतलब छब्बीस हजार Bitcoin ये एक्टिव हुए, वॉलेट्स एक्टिव हुए। मैंने पीछे भी एक वीडियो बनाया था जिसके अंदर दस दस साल, ग्यारह ग्यारह साल पुराने जो Bitcoin के जो वॉलेट्स हैं वो एक्टिव हुए। तो करीब छब्बीस हजार Bitcoin ऐसे थे जो एक, दो या तीन या पाँच साल से ऊपर you know जो एक्टिव हुए। तो ये 2023 will be remembered कि जो डॉर्मेंट थे इतने सालों से वो एक्टिव हुए। तो ये आ, देखने वाली बात है कि ये इंटरेस्टिंग है कि 2023 में ऐसा क्या हुआ कि जो इतने समय से डॉर्मेंट थे वो नेटवर्क अचानक आ, वो वॉलेट अचानक एक्टिव हुए। जैक डॉर्सी ने एक माइनिंग कंपनी के अंदर इन्वेस्ट किया है। Decentralise you know bitcoin mining company है जो कि कोई केवाईसी नहीं लेगी, सब ऑन चेन होगा, जो भी वो Bitcoin को माइन करेंगे वो बिल्कुल ट्रांसपेरेंट होगा और ऑटोमेटिकली वो you know pool के अंदर डिवाइड हो जाएगा। बिल्कुल ट्रांसपेरेंसी अपनाएंगे, कोई केवाईसी नहीं होगी, कोई कुछ नहीं होगा। तो बेसिकली एक तरीके से कंप्लीट डिसेंट्रलाइज ऑपरेशंस होंगे जो चाहते हैं कि Bitcoin की माइनिंग जो है वो डिसेंट्रलाइज हो जाए। और इन्होंने क्या करा है कि हमें सबको पता है कि Jack Dorsey is not in favour of B R C twenty tokens और उन्होंने ऑर्डिनल्स के वो फेवर में नहीं है, जितने भी खासकर मैक्सिमलिस्ट हैं वो ऑर्डिनल्स के फेवर में नहीं है। तो इन्होंने जो क्या करा कि जो Bitcoin mining पूल है, जो ओशियन है, उसने एक इस तरीके से फिल्टर लगाया कि वो ऑर्डिनल्स की ट्रांजैक्शंस को इंक्लूड नहीं कर रहे हैं ब्लॉक्स में। तो इस तरीके का फिल्टर लगाया है। तो, तो इसको फिल्ट्रेशन प्रोसेस, जैसे ये ओशियन Bitcoin mining पूल है, ये ऑर्डिनल्स की इंस्क्रिप्शन को इंक्लूड नहीं कर रहा है, राइट। यहाँ आप देख सकते हो कि bitcoin mining pool has acknowledged that it is currently applying a filter that affects ordinal related transactions. तो ये इंपॉर्टेंट बात है कि 6.2 million US dollar Jack Dorsey ने इसमें डाले हैं क्योंकि वो Bitcoin mining को और ज़्यादा डिसेंट्रलाइज करना चाहता है।
Right and decentralise and transparent करना चाहता है। तो uh, ये देखने वाली बात है कि ये जो फिल्ट्रेशन लगाई है तो ये भी कहीं ना कहीं किसी ना किसी तरीके से ये शो करता है कि you know if you are foregoing an मतलब जबकि हम जानते हैं कि ऑर्डिनल्स के थ्रू कितना पैसा कमाया है माइनर्स ने if they are foregoing that if they are applying a filter तो क्या ये सेंट्रलाइजेशन नहीं है कि you are selectively restricting yourself from including ordinals into your into into the blocks right? तो उन ट्रांजैक्शन को फ़िल्टर कर रहे हो। सो, ये एक डिबेटेबल चीज़ है बट uh, ये क्लियर है फैक्ट के जो Bitcoin मैक्सिमलिस्ट हैं they don't like ordinals and they don't want to talk about BRC20 tokens and they don't want to mine it even. Uh, यहाँ पे जो माइनिंग है Bitcoin mining के पहली बार ऐसा हुआ है कि जो एंट पूल है पहले सबसे बड़ा जो माइनिंग पूल होता था वो फाउंड्री होता था। फाउंड्री को एंट पूल ने बहुत थिन मार्जिन से सरपास किया है। ये आप देख सकते हो। तो सबसे बड़ा एंट पूल हो गया दूसरे नंबर पे फाउंड्री और तीसरे नंबर पे F two pool F two pool जो है ये चाइना बेस्ड है राइट और ये जो ये अमेरिकन है राइट उसके बाद Bitcoin hits 39 यूएस डॉलर बीच में थोड़ा सा हिट किया था और गोल्ड भी अपने ऑल टाइम हाई के आसपास है। तो स्टोर ऑफ़ वैल्यू का जो नैरेटिव है वो दिन प्रतिदिन स्ट्रांग होता जा रहा है, चाहे वो Bitcoin हो चाहे गोल्ड हो, और गोल्ड भी अपने ऑल टाइम हाई के आसपास है राइट और ये कॉइन बेस ने एक वीडियो रिलीज़ किया है हंड्रेड परसेंट आपको देखना चाहिए ट्विटर पे। इसका हैशटैग है अपडेट द सिस्टम ये वीडियो देखने के बाद मेरे रोंगटे खड़े हो गए थे। Honestly speaking it is one of the best video I came across short crisp and the message is loud and clear Coinbase के ट्विटर हैंडल पे जाके इस वीडियो को आप ज़रूर देखिएगा, ठीक है? चलिए, ये थे आज के कुछ ताज़ा खबर और उम्मीद करता हूँ कि आपको ये ताज़ा खबर पसंद आ रहा है शो और अगर पसंद आ रहा है तो प्लीज़ लाइक करेगा कमेंट करेगा एंड uh, मिलते हैं फिर एक नए एपिसोड में नई खबर के साथ। Thank you very much.